सो हेलो फ्रेंड्स, वीडियो में स्वागत है आपका। आज हम एक ऐसा वीडियो कवर करने वाले हैं, एक ऐसा टॉपिक जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आप कई लोग की रिक्वेस्ट भी थी इस टॉपिक के लिए। So let us cover this. Time speed distance में एक टॉपिक आता है एस्केलेटर, जिसकी हम बात करेंगे। वैसे हाँ फ्रेंड्स, TSD काफ़ी टॉपिक में पहले भी कवर करवा चुका हूँ। याद होगा आपको, फॉर एग्जांपल सर्कुलर मोशन हो गया, अर्ली लेट वाले क्वेश्चंस, ट्रेन वाले क्वेश्चंस की बहुत सारी बातें करी थी। काफ़ी टॉपिक कवर हो चुके हैं, प्लीज़ उनको देख लीजिएगा, रिलेटिव मोशन वगैरह। ये एक और टॉपिक आपके सामने Escalators, ठीक है। और एक बहुत ऑनेस्ट सी बात है कि भाई कहने को Escalators टॉपिक काफ़ी कुछ बोट एंड स्ट्रीम्स की तरह होता है, पर फिर भी इसमें कुछ प्रॉब्लम्स आती हैं। मतलब आप लोग ऑनेस्टली मानेंगे, कई लोग आप में सॉल्व कर लेते होंगे, बट कुछ लोग को एक, एक कंफर्ट लेवल नहीं आता इस चैप्टर में। तो इसकी बात करेंगे हम लोग, देखते हैं एक अप्रोच बने, कॉन्सेप्ट दिमाग में बने, ताकि ये क्वेश्चन आराम से सॉल्व हो पाए, होते सिंपल, ठीक है। अब फ्रेंड्स, इतनी दुकानों में, इतने मॉल में, इतने होटल में हम लोग खाने पीने घूमने जाते हैं, काफ़ी जगह एस्केलेटर होता है, तो उसके सवाल भी तो होने चाहिए ना। मतलब ऐसा नहीं कि भाई इतना घूम रहे हैं तो जिस चीज़ को यूज़ कर रहे हैं सवाल भी उसके बनने चाहिए। Very much practical real life application है Escalators की, देखते हैं क्या करना है, ठीक है। तो भाई Escalators क्या होते हैं, अब बेसिक्स तो पता ही है आपको कि भाई मूविंग स्टेयर केसेस जो होती हैं, ठीक, तो वो होते हैं। अब Escalators या तो ऊपर जा रहे होते हैं, अब चक्कर क्या है, जब आप ऊपर जा रहे हैं एस्केलेटर भी ऊपर जा रहा है, तो टोटल स्टेप कवर करने के लिए मान लो ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पे जा रहे हो आप, टोटल कवर करने के लिए कुछ स्टेप आप चलोगे और कुछ एस्केलेटर चलेगा, मिला के टोटल में आपका फ्लोर कवर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से कहानी होती है। क्वेश्चन के अप्रोच पे आने से पहले आप you know what is escalator, समझा दिया मैंने आपको। How is this sub topic different from other TSD topic, एक बार उसकी बात कर लेते हैं और फिर हम कहानी शुरू करते हैं। मैंने Escalators को उसकी तरह क्यों बोला अपना बोट एंड स्ट्रीम्स, क्योंकि वहां पर भी आप बोट पे जा रहे हो, ठीक, और स्ट्रीम आपको सपोर्ट या अपोज कर रही है। डाउन डाउन स्ट्रीम वाले केस में स्ट्रीम सपोर्ट कर रही है, जहां आप जा रहे हो वहीं पर स्ट्रीम जा रही है, अप स्ट्रीम में अपोज हो रहा है, मतलब आप उसके उल्टे डायरेक्शन में जा रहे हो। वैसे कुछ काम यहाँ पे होता है, ठीक है, कि भाई या तो एस्केलेटर सपोर्ट कर सकते हैं कि भाई वो ऊपर जा रहा है आप भी साथ में ऊपर जा रहे हो, या फिर वो ऊपर जा रहा है आप उल्टा आ रहे हो, दोनों केस बन सकते हैं, ठीक है। चलिए अब ध्यान से मेरी बात सुनना और फिर क्वेश्चंस पे चलते हैं, आराम से हो जाएगा। It is a very common topic. अब सुनिए ध्यान से। पहली चीज, हम जब डिस्टेंस की बात करते हैं तो यहाँ पे मीटर, सेंटीमीटर, किलोमीटर की बातें नहीं होती, यहाँ पे डिस्टेंस स्टेप्स के रूप में गिना जाता है, ठीक है। ऑब्वियसली अब भाई स्टेयरकेस वाले पूरा कहानी है ना, यहाँ पर एस्केलेटर के भी स्टेप है, आप भी स्टेप से मूव कर रहे हो, तो यहाँ पे डिस्टेंस क्या होगा, 20 steps per second, 10 step per second, 15 steps per second, kilometre metre यहाँ पे नहीं मिलता। तो यहाँ पे स्टेप्स समझने की आपको आदत डालनी पड़ेगी। दूसरी बात, एक स्टेप का मेजरमेंट या आपकी स्टेप स्पीड, जो आपकी स्पीड कैसे दी होगी, अगर डिस्टेंस स्टेप्स में है तो स्पीड भी स्टेप्स में होगी, ठीक।
ये जो हम बार बार स्टेप की बातें कर रहे हैं ये दोनों के लिए सेम रहेगा। जैसे जो एक स्टेप का मेजरमेंट होता है एस्केलेटर के लिए, स्टेप उसके भी हैं जो बढ़ रहे हैं और आपके भी कदम चल, चल रहे हैं, मतलब मूवमेंट कवर करने के लिए, दोनों के स्टेप सेम मानोगे आप, ठीक है। When I say that speed of the escalator is 25 steps per second and your speed is let us say 50 steps per second, ठीक है, थोड़ी ज़्यादा स्पीड होगी पर एज एग्जांपल बता रहा था मैं आपको, चलो 50 स्टेप्स पर मिनट बोल दो आप, क्लियर। स्टेप्स दोनों के सेम है, ठीक है, मतलब जो एक स्टेप अज्यूम करा जाएगा वो दोनों के लिए सेम माना जाएगा। मतलब अगर टोटल 50 स्टेप है और एस्केलेटर ने 20 स्टेप चले तो बाकी 30 आप चलोगे, पर वो सारे स्टेप आपस में बराबर है। दूसरी बात ये। तीसरी बात, अब यहाँ पर दो केस हो सकते हैं, अगर मूविंग एस्केलेटर है या फिर एस्केलेटर मूव नहीं कर रहा। अगर एस्केलेटर मूव नहीं कर रहा सारे स्टेप आपको खुद चलने हैं, that is like moving in still water, boat and stream में आप स्टिल वाटर में चलते हैं वैसी कहानी। अगर एस्केलेटर मूव करे तो दो बातें हो सकती हैं, या तो वो अपवर्ड जा रहा होगा या डाउनवर्ड जा रहा होगा, ठीक। और आखिरी बात, या तो आप एस्केलेटर अगर मूव कर रहा है वो तो या तो उसके साथ जा रहे होंगे या अपोजिट में। अगर आप एस्केलेटर के साथ चलोगे तो फिर उसकी स्पीड आपको सपोर्ट करेगी, कुछ कदम आप चलोगे कुछ कदम वो चलेगा, टोटल कवर हो जाएगा। पर अगर अपोजिट में है कि भाई मॉल्स में कई लोग मस्ती के लिए ऐसा करते हैं कि एस्केलेटर नीचे जा रहा है आप उसमें ऊपर चढ़ रहे हो, ठीक है, तो उस केस में एस्केलेटर आपको अपोज करता है, स्पीडें माइनस होती हैं, ठीक है, क्लियर है बात। अब एक और बात समझ लो जिसका हमको ध्यान रखना है, सबसे जरूरी बात। एक तो पहली बात, यहाँ पे लोड शेयर हो रहा है, कुछ स्टेप आप चल रहे हो कुछ स्टेप एक्सेलेटर चल रहा है, ठीक, टोटल सेम होता है। This is the most crucial thing, और यहीं से इस क्वेश्चन के सोल्यूशन निकलते हैं एस्केलेटर वालों के। टोटल इज ऑलवेज सेम। जैसे कि आप वॉक करते हुए एस्केलेटर पे चढ़ रहे हैं, ठीक, तो कुछ स्टेप आपने चले कुछ एस्केलेटर ने चले, फिर आपने अपनी स्पीड बदल ली तो आपके और एस्केलेटर के स्टेप्स का नंबर बदल गया, पर total will always be same. या फिर सिंगल पर्सन छोड़ो, अगर डबल पर्सन कंपैरिजन हो रहा है, ठीक है, दो लोग की दो अलग स्पीड है, दोनों के स्टेप्स अलग हो रहे हैं और दोनों केस में एस्केलेटर भी कुछ और अलग स्टेप चल रहा है, पर इन दोनों केसेस में total number of steps same होगा और वहीं से कहानी बनती है। क्लियर है बात, कोई डाउट तो नहीं है इसमें, ठीक है, ये बात। और ये सबसे जरूरी बात है जहां से क्वेश्चन बनेंगे कि whenever you are comparing various cases between the same person के दो मूवमेंट या two different person, total step same होता है, ठीक है। और आखिरी बात जिसके बाद हम क्वेश्चंस पे चलेंगे, एक बात ध्यान रखना फ्रेंड, देखो आपका मूवमेंट तो आप समझ रहे हो कि स्टेप्स पर सेकंड में स्पीड दी होगी, एस्केलेटर का रोल क्या रहेगा, क्योंकि टोटल मूवमेंट के लिए आपके स्टेप्स प्लस एस्केलेटर के स्टेप, एस्केलेटर के स्टेप कितने गिनोगे, ये बात ध्यान रखना।
एस्केलेटर का उतना ही कंट्रीब्यूशन या उतना ही चलना इंक्लूड करा जाएगा जब तक आप एस्केलेटर पर हो, ठीक है। आप नीचे से चढ़े एस्केलेटर पे, ऊपर पहुँच गए, जैसे ही आपने ऊपर अपना आखिरी कदम रख दिया, उसके बाद एस्केलेटर मूव करता रहना करता रहे, आपका मूवमेंट खत्म। तो आखिरी बात सुनना मेरी बात, सबसे जरूरी बात, आप एस्केलेटर का उतना ही मूवमेंट लोगे जो तब तक है जब तक आप उस एस्केलेटर पर हैं। जैसे ही आप डेस्टिनेशन पर पहुँच गए, एस्केलेटर के स्टेप्स भी खत्म, आगे काउंटिंग नहीं करनी है आपको, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक्स और वाई ये स्पीड है, ठीक है, ये स्टेप्स है सॉरी जो आप चल रहे हैं, तो एक्स आपके स्टेप है जो आपने चले, एस्केलेटर के स्टेप कैसे निकालोगे वाई की वैल्यू? वैसे हम क्वेश्चन करेंगे पर मैं बात समझा रहा हूं आपको कैसे निकालेंगे, बताइए। बहुत सिंपल, मान लो एस्केलेटर की स्पीड वी ई है, ठीक है। अब यहां पे आप कौन सा टाइम रखोगे, ये टाइम निकालने में हमारा मूवमेंट आ गया कि हमको, हमको एक्स स्टेप चलने में वी, मतलब अपनी स्पीड को we person मान लेते हैं, वीपी, हमने एक्स स्टेप चले इस स्पीड से तो हमको इतना टाइम लगा, उसी टाइम के करस्पॉन्डिंग हम एस्केलेटर की स्पीड मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब उतने ही टाइम में एस्केलेटर कितना चल रहा है सिर्फ उतना ही लेंगे, आगे का मतलब नहीं है हमको, तो ठीक है। तो जिस तरह से एस्केलेटर की स्पीड होती है उसमें जो टाइम मल्टीप्लाई होता है ना एस्केलेटर के स्टेप निकालने के लिए, वो टाइम आपके मूवमेंट से गवर्न होता है। जब तक आप, अगर आप एक्स स्टेप चले हैं पूरे ऊपर से नीचे जाने में, तो उन एक्स स्टेप को चलने में आपको समय कितना लगा, सिर्फ उतने ही स्टेप्स आप एस्केलेटर के ही लोगे, मतलब सिर्फ उतने ही टाइम के, बाकी कोई मतलब नहीं है इस चीज से। क्लियर बात? एक्स्ट्रा बाद में कुछ नहीं, आप पहुँच गए तो कहानी खत्म हो जाती है। तो this is the most crucial step. ये आपने चले स्टेप्स और एस्केलेटर की स्पीड मान लो वी ई है, तो आपको एक्स चलने में अगर इतना समय लग रहा है, आपके स्टेप्स आपकी स्पीड, ये टाइम जो निकला यही मल्टीप्लाई होगा एस्केलेटर की स्पीड से उसके स्टेप निकालने के लिए, and total will always be same. ठीक है, अब हम सवालों पे आते हैं। पता है फ्रेंड, इसका एक और मतलब है, जैसे आप एस्केलेटर के ऊपर चढ़ रहे हो, ठीक, मान लो आपने कुछ स्टेप चले, कुछ एस्केलेटर ने चले, अगर आप दोबारा चढ़ रहे हो अपनी स्पीड डबल कर देते हो तो हो सकता है कि जो स्टेप आप चल रहे हो वो डबल ना हो। क्लियर है बात? क्योंकि हो सकता है आप ऊपर और जल्दी पहुँच जाओ, ठीक, और आप एस्केलेटर के भी उतने ही स्टेप लोगे जब तक आप ऊपर पहुँच रहे हो। तो यहाँ पे कैलकुलेशन में आपको दोनों एलिमेंट साथ में रखने पड़ेंगे और एग्जैक्ट आंसर क्या आएगा ये क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। ठीक है, तो डायरेक्ट ऐसा काम नहीं कि भाई स्पीड डबल तो स्टेप डबल हो गए, नहीं, हो सकता है जल्दी पहुँच जाओ ऊपर, ठीक है, एस्केलेटर फिर कम स्टेप चलेगा, आपके बढ़ेंगे स्टेप, तो it, it all depends on the situation और the numerical data in the question, पर रोल दोनों का है और उसके स्टेप्स आपकी स्पीड पर निर्भर करते हैं, तरीका बता दिया मैंने, बस ये बात ध्यान रखना।
ठीक, आइए सवाल देखते हैं। पहली चीज, ठीक है, मैं पूरा रिपीट नहीं करूंगा, 10 सेकेंड लूंगा। टोटल स्टेप जितने भी केस लोगे हर समय सेम होता है, इक्वेशन वहां से बनेंगे। दूसरी बात, एस्केलेटर के सिर्फ उतने ही स्टेप्स लोगे जब तक आप चल रहे हो, आप पहुंच नहीं जाते, बस उतने, खत्म। ठीक है, चलिए अब सवाल करते हैं। सवाल में बहुत सारी जानकारी दी होगी और दो तरह की बातें मतलब जो कॉमन बनते हैं, या तो एस्केलेटर के स्टेप पूछ सकता है, मतलब कि भाई दोनों फ्लोर के बीच में जो टोटल स्टेप्स की बात करें जो सेम है, जो आप लोग मिलके चल रहे हैं, कुछ आप कुछ एस्केलेटर, वो स्टेप का काउंट पूछ सकता है आपसे। या फिर टाइम पूछ सकता है कि भाई इतने, जैसे मूविंग एक्सीलेटर में ऊपर जा रहा है, आप भी ऊपर जा रहे हो तो इतना समय लगता है, नीचे आने में इतना समय लगता है, तो अगर एक्सीलेटर मूव ना करे तो कितना टाइम लगेगा। ठीक, तो हो सकता है स्टेप्स का सवाल पूछ ले या टाइम का सवाल पूछ ले, दोनों का सवाल आ सकता है। कॉन्सेप्ट अप्रोच सेम रहती है। बात समझ गए? चलिए सवाल पे आते हैं। एक दो नॉर्मल सवाल है, फिर जो कैट और एक आईएफटी का सवाल भी लिया है जहाँ पे कुछ बढ़िया सवाल रिसेंटली आए थे, आईएफटी का रिसेंटली आया था, ईयर 2019 था, दिख जाएगा। और एक कैट का पुराना सवाल भी, which is very very important, बहुत बढ़िया सवाल है। ठीक है, अच्छा एक बात और समझ लेना, हो सकता है एक ही इंसान से दो बार मूवमेंट करवा दो आपकी, भाई एक बार स्पीड दोनों में चेंज कर दी, ऐसे या, या, या फिर टू पर्सन केस बन सकता है, फर्क कुछ खास नहीं है। ठीक है, या तो भाई मैं ही दो बार अलग स्पीड से चल रहा हूँ एस्केलेटर पे, या दोनों पर्सन की बात कर दी। ठीक है, अल्टीमेटली टोटल स्टेप सेम है, इक्वेशन वहीं से बन जाएगी। सवाल सॉल्व करता है। ठीक है, अब अप्रोच देखना, आराम से कहानी बन जाएगी and it will be a simple topic. चलो भैया, पहला सवाल, ये तो हट गया, एक्सप्लेनेशन समझ में आ गया, ये रहा पहला सवाल। अब सुनिए ध्यान से। टाइम एंड वर्क वाले भी जो सवाल होते हैं ना कि आप एलसीएम लेते हो, अगर दो पर्सन साथ में काम करेंगे टाइम, कुछ कुछ वैसा भी आपको यहाँ पे कुछ सवालों में, सब में नहीं, कुछ में वैसा भी आपको इंप्रेशन दिख सकता है। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट कई बार इंटरकनेक्टेड होते हैं, ये सवाल देखते हैं। हाँ, हर सवाल में फ्रेंड्स ये बात जरूर ध्यान रखना कि आपका और एस्केलेटर का मूवमेंट कैसे हो रहा है। एस्केलेटर रुका है, ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है। ऐसा नहीं कि हर एस्केलेटर नीचे ऊपर, कहीं पे भी जा सकता है, ऊपर नीचे या रुका। और आप कैसे मूव कर रहे हो, उन डायरेक्शंस में कंफ्यूज मत कर जाना कि आप मूविंग अप एक्सेलेटर को मूविंग डाउन मत मान लेना, बी केयरफुल। बाकी सवाल सिंपल है। आइए, अब बहुत बातें होगी, बहुत समझा दिया मैंने आपको, सवाल सॉल्व करता हूँ। ठीक है, a person take 80 seconds to move up on an escalator moving downward. Escalator नीचे जा रहा है, आप ऊपर जा रहे हो, आपको 80 सेकंड लगते हैं। He takes 50 seconds to move down in the same escalator. उसमें नीचे वाले एस्केलेटर में अगर नीचे ही जाओगे तो 50 सेकंड लगते हैं। Find the time taken by him to move up if the escalator is stationary. अब एस्केलेटर रोक दिया, अपन अब सारे स्टेप आपको ही कवर करने हैं, स्टेयर केस वाला केस हो गया, बताओ टाइम कितना लगेगा। ठीक, अब कैसे करेंगे देखो, एक काम हो सकता है फ्रेंड्स, टोटल स्टेप पूछा नहीं है पर अज्यूम तो करना पड़ेगा। जैसे टाइम एंड वर्क में टाइम पूछा जाए फिर भी आपको वर्क को मानना पड़ता है, तो वन मानते हो या एलसीएम मानते हो, अपन एलसीएम मान लेते हैं, ठीक है। आप वर्क मानोगे, वन मानोगे, एक्स मानोगे, वो कैंसिल हो गए यहाँ पे, तो एलसीएम मानना बेटर है। Let us assume, let us assume, चलो एक्स मान लेते हैं, क्या टेंशन लेना, एक्स स्टेप से मान लेते हैं, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा यहाँ पे कैसे चीज मूव करेगी। अब यहाँ पे जानकारी क्या है और क्या नहीं है हमारे पास, हमारे पास स्पीड नहीं है उनकी। तो let us do one thing, uh, X और वाई, ये मैं स्पीड्स मान लेता हूं। किसकी? आपकी स्पीड है x steps per second, escalator की स्पीड है वाई स्टेप्स पर सेकंड, ठीक है। तो हमने मान ली, पूरा लिखने की जरूरत नहीं है, आई थिंक आप बात समझ रहे हो। अब देखिए पहले केस में आप एस्केलेटर से उल्टा जा रहे हो तो आपको अपोज कर रहा होगा एक्स माइनस वाई, ये नेट स्पीड ही आ गई आपकी, ठीक है। और स्पीड में टाइम मल्टीप्लाई करो, ये टोटल स्टेप्स बन गए। दूसरे केस में डायरेक्शन सेम है, मतलब डाउनवर्ड है और आप भी डाउनवर्ड जा रहे हो, तो यहाँ पे स्पीड ऐड हो जाएंगी। टाइम मल्टीप्लाई करो 50 सेकेंड्स, टोटल स्टेप्स आ गए। दोनों केस में टोटल स्टेप तो दोनों फ्लोर के बीच में सेम ही है, आप इक्वल कर सकते हो। यहाँ से एक्स और वाई की वैल्यू निकाल लेते हैं। अ, जीरो जीरो कैंसिल करो, eight x minus eight y is equal to five x plus five y, तो थ्री एक्स थर्टीन वाई के बराबर आ गया, एक्स अपॉन वाई कितना आ गया, थर्टीन बाई थ्री। एक सिंपल काम करते हैं, एक्स को थर्टीन मान लो, वाई को थ्री मान लो, कांस्टेंट लेके भी मान सकते हो थर्टीन के थ्री के, पर वो कैंसिल हो जाता है, बताइए आपको, ठीक है। चलो अब टोटल नंबर ऑफ स्टेप्स निकाल लो, या तो यहाँ रख दो एक्स वाई को, या फिर यहाँ रख दो, मतलब एक ही, अपन यहाँ रख देते हैं। माइनस करो, थर्टीन माइनस थ्री टेन और ये एटी, आठ सौ, आठ सौ स्टेप आ चुके हैं। अब ध्यान दीजिए, time taken by him to move up, अगर एक्सेलेटर काम नहीं कर रहा मतलब आपने वाई जीरो कर दिया, अब आपको अपने भरोसे ही मूव करना है। आठ सौ, आठ सौ स्टेप है and your speed is thirteen steps per second. Distance upon speed को डिवाइड करिए तो आपका आंसर सेकेंड्स में आ जाएगा, ठीक है। सॉल्व कर लेना है इसको, कितना आ रहा है, सिक्स से करोगे तो सेवेंटी एट आ जाएगा, ट्वेंटी बचेगा तो thirteen into one thirteen seven बचेगा five, sixty one point five second के आसपास कहानी बन जाती है, ठीक है। क्लियर है, सिंपल बात हो गई आराम से, ठीक है। तो इस चैप्टर को वैसे ही देखना, इस शब्द से डर मत जाना, सिंपल सी बातें हो जाती है। एक दो सवाल और कर लेते हैं। अब यहाँ पे आ, अब मैं स्टेप्स का नंबर पूछ रहा हूं, स्टेप्स का नंबर। अगला सवाल ये आ गया, Ajay take 90 seconds to move up on an upward moving escalator by taking 20 steps himself. Upward वाले में वो भी अपवर्ड मूव कर रहा है, ठीक, 40 स्टेप खुद से लेता है, एस्केलेटर भी कुछ स्टेप लेता होगा, टोटल 90 सेकेंड्स लगते हैं। अगर उसने अपनी स्पीड बढ़ा ली तो ही टेक 70 सेकेंड्स ऊपर तक पहुंचने में, जिसमें उसके खुद के स्टेप्स 50 होते हैं। अब हमें नंबर ऑफ स्टेप्स निकालने हैं इन दी एस्केलेटर, बेसिकली दोनों फ्लोर के बीच में कितने स्टेप्स हैं वो निकालने हैं आपको, ठीक है। आप कैसे करें ध्यान से देखिएगा।
देखिए पहले केस में आपको बस इतना समझ में आना चाहिए, टोटल स्टेप जो पूछा है वो आपके स्टेप प्लस एस्केलेटर के स्टेप। आपने स्पीड बदली तो दोनों के स्टेप टेकन बदल जाएंगे पर टोटल फिर भी सेम रहेगा। यहीं से हर सवाल निकलता है। आपने चले 40 स्टेप्स, ठीक है, प्लस एस्केलेटर की स्पीड हमको पता ही नहीं तो स्पीड को v मान लेते हैं, उसकी स्पीड से टाइम को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। अब टाइम कितना होगा, ये एस्केलेटर की स्पीड v मान लेते हैं। टाइम कितना होगा, टाइम आप डिटरमाइन करोगे, आपको जितना समय 40 स्टेप चलने में लगा है एस्केलेटर के भी उतने स्टेप लोगे आप। तो टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। आपकी स्पीड सर नहीं पता, कोई नहीं, मान लो, अज्यूम कर लो ना, we x मान लो, बस टोटल स्टेप्स आ गए। अगला केस देखो, 50 स्टेप्स, एक सेकेंड, अच्छा इसमें तो दिया हुआ है ना, ये तो और सिंपल सवाल हो गया, इतना टेंशन क्यों ले रहे हैं, 90 कर दो आप, सॉरी, ठीक है। एक्चुअली आगे एक सवाल करेंगे जहां पे ये टाइम नहीं दिया होता तो इसमें तो टेंशन की जरूरत ही नहीं, तो 90 दे ही दिया, खत्म टेंशन। आगे एक सवाल आएगा जहां पे टाइम ही नहीं दिया, फिर भी आंसर कैसा था मैं बताऊंगा आपको, ये तो बहुत ही सिंपल है। अगला 50 स्टेप, समझ गए ना, एस्केलेटर भाई आपको 90 सेकंड लगते हैं तो आप एस्केलेटर के उतने, अब वो टाइम दे दिया, उतने में आप ऊपर पहुंच रहे हो तो उतने एस्केलेटर टाइम लोगे आप। अगला 50 स्टेप आपने चले, ठीक है, प्लस एस्केलेटर की स्पीड है V E steps per second, total 70 second लग रहा है पूरा मूवमेंट पे, तो आप उतना ही टाइम एस्केलेटर के लिए ही लोगे, तो आपने मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक। और दोनों बराबर करो, total step is always equal, तो कितना आ जाएगा, 20 into V E will be equal to 10, तो वी ई कितना आ गया, 1/2। तो आप बोलोगे सर ये तो वी ई आ गया, एस्केलेटर की स्पीड, हमें तो स्टेप चाहिए थे, ऊपर रख दो आंसर आ जाएगा आपका। कहाँ रखें, यहाँ यहाँ, जहां मर्जी आपकी, सेम आंसर आएगा। तो 1/2 रख दो, 45 plus 40, 85 steps is the answer. और यहां टाइम देके आपके लिए काम और आसान कर दिया था, वरना अगर टाइम नहीं दिया होता तो कैसे निकालते, 40 upon speed of the person, ठीक है, वहां से निकालते, उसका एक दो सवाल अभी आएगा, विल सी, समझ गए। अगर आप यहां 1/2 रखते तो 50 प्लस 35 हो जाएगा, वो भी 85 के बराबर आ जाता। अब ये तो थोड़ा बेसिक, अब थोड़ी बात समझ में आ रही कैसे करना है, सिंपल चीज है, ठीक। एस के मतलब वही दो रूल जो मैंने बताया, मैं रिपीट नहीं करूंगा, आई थिंक आप समझ गए होंगे। अब कुछ सवाल ऐसे करते हैं जो एग्जाम में आ चुके हैं। एक सवाल करेंगे I F T 2019 में जो आया था, और एक सवाल करेंगे cat 2001 का, दोनों इंपॉर्टेंट है। इसमें स्टेप्स का पूछा है कैट वाले में, इसमें टाइम पूछा है, तो इसलिए मैं दोनों तरह के सवाल खोज के लिए लाया कि ऐसा नहीं कि एक ही कैटेगरी कर ले, दूसरा भी जरूरी है, ठीक है, ध्यान से देखना। तो हम दिल्ली मेट्रो से चलते हैं। अब देखो, अम, आईएफटी के सवाल थोड़े लेंदी होते हैं क्योंकि सिचुएशन समझाता है। देखो यहाँ तक तो बस ट्रैवल की बात रही, कहाँ से कहाँ जा रहे हो। अब सुनो, escalators take 80 seconds to get down, ठीक है। One day escalator was not working and you walk up the escalator, ठीक है। एस्केलेटर काम नहीं करता तो 50 सेकेंड लगे आपको। अब ध्यान देखना है यहाँ पे, अ, 80 seconds to get you down. Carefully यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको एक बात समझ में आएगी कि पहले केस में जब 80 सेकेंड्स ले रहे हैं, यहाँ पर हमारा अपना मूवमेंट नहीं हो रहा, ठीक है, इन द सेंस कि आप, आ, आपके मूवमेंट की बात नहीं कि आपने कितने स्टेप, वो सब बात नहीं हो रही। अब ध्यान से देखना, एक काम करते हैं, let us do one thing, steps को एक्स मान लेते हैं, स्टेप्स को एक्स मान लेते हैं, ठीक है। आप 80 और 50 का एलसीएम भी मान सकते हो, ठीक है, चलो वही मान लेते हैं, और आसान रहेगा ना, और आसान रहेगा। 400, 400 स्टेप्स हैं, आप एक्स मानो वो कैंसिल हो जाएगा। एस्केलेटर आपको 80 सेकंड में नीचे लाता है, मतलब एस्केलेटर की स्पीड कितनी हो गई, 400 बाय 80, मतलब 5 स्टेप्स पर सेकंड। पर अगले दिन क्या होगा, ये तो एस्केलेटर की स्पीड हो गई, अगले दिन एस्केलेटर तो बंद था तो आपको सारा मूवमेंट खुद करना पड़ा, तो ये 400 स्टेप चलने में आपको लगे 50 सेकंड, तो ये आ गया 8 स्टेप्स पर सेकंड, ये आ गई आपकी स्पीड, we x मान लेते हैं, ठीक है। अब देखिए, how much time does it take, uh, you to walk up the working escalator. अब स-, कहानी देखना, यही अब वर्किंग एस्केलेटर है मतलब मूव कर रहा है, वो कैसे मूव करता है, डाउन, पर आप कहां जा रहे हो, अप। तो देखा आपसे दो सिचुएशन दे दी, नीचे एस्केलेटर में आप खड़े हो, कितना समय लगा आपको, 80 सेकेंड, दूसरे में एस्केलेटर बंद था, आपको लगते हैं 50 सेकेंड। आप डाउनवर्ड एस्केलेटर में आप अपवर्ड जा रहे हो, बताओ समय कितना लगेगा, बड़े आराम से आंसर आएगा। टोटल स्टेप 400 है, टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस 400 स्टेप आ गया, स्पीड क्या होगी, दोनों को प्लस करना है माइनस करना है, आप उल्टा जा रहे हो, ऊपर जा रहे हो, एस्केलेटर नीचे आ रहा है, माइनस करना है, 8 माइनस 5 करेंगे 3 आ जाएगा, ये रहा। सेकंड में होगा आंसर, पर आपको मिनट्स में दिए ऑप्शन तो अपॉन 60 कर दिया जाए तो आपको मिनट्स में आंसर मिल जाएगा। 0 से 0 गायब करा जाए, 2 से 3 और ये 2 से ये 20 बाय 9 मिनट्स आपका आंसर है, मतलब कि 2.2 मिनट्स आपका आंसर आ गया, कहानी खत्म। आईएफटी का सवाल कितना सिंपल है। अब ये तो बात हो गई जब आपसे टाइम पूछते हैं, ठीक है। अगर आपसे स्टेप्स पूछ ले तो वो सवाल भी करना आना चाहिए आपको, ये रहा सवाल, ठीक है। मैं उम्मीद करूंगा क्योंकि पूरी बात समझा चुका हूं, एक बार वीडियो पॉज करके खुद से ट्राई करो, ठीक है। और फिर मैं आपको, मतलब मैं तो आगे बढ़ रहा हूं पर आप पॉज करके ट्राई करना, आंसर आराम से आ जाएगा। Let us solve it now. तो श्यामा और Vyom, uh, are they walk up an escalator moving staircase, मतलब इसमें मतलब भी समझा है, मूविंग स्टेयरकेस।
वॉकअप कर रहे हैं, ठीक है। अब एस्केलेटर कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है, अच्छी बात है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, दो लोगों की स्पीड का रिलेशन दे रखा है, कैसे दे रखा है? Shyama takes three steps for every two steps of Vyom. तो एक सिंपल काम कर लेते हैं पहले अपन, श्यामा की स्पीड को मान लेते हैं थ्री एक्स और व्योम की स्पीड को मान लेते हैं टू एक्स। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है इसमें? जो जानकारी दी उसको स्पीड में मान लिया अपन ने। Shyama gets to the top of the escalator after having taken 25 step. 25, समझे इसका मतलब? 25 टोटल स्टेप नहीं, 25 स्टेप आपने लिए, कुछ एस्केलेटर ने लिए। अब यहाँ पे खुद के स्टेप का भी रेफरेंस आ गया तो सवाल इससे अलग हो गया। वहाँ पे सिर्फ सिंगल मूवमेंट किसका हो रहा था इस केस में? एस्केलेटर का। इसमें सिर्फ आपका, इसमें कंबाइन किया जो पूछा था, ठीक है। अब सुनो ध्यान से, Vyom takes only 20 step to reach the top, तो व्योम 20 स्टेप ले रहा है। अब अगर एस्केलेटर बंद कर दिया तो कितने स्टेप चलने पड़ेंगे भाई? जितने स्टेप्स टोटल है टोटली आपको खुद चलने पड़ेंगे। अब सुनो ध्यान से, अपन को तो टोटल की इक्वेशन आपस में बराबर करनी है, हमने तो वही सीखा है, करते हैं बराबर। श्याम चल रहा है 25 स्टेप्स प्लस, ठीक है, एस्केलेटर की स्पीड को वीई मान लेते हैं। Escalator VE steps per second से कितना समय चला? जितना टाइम आपको लगा 25 स्टेप चलने में व्योम को, एक सेकंड किसकी बात हो रही है? श्याम को। जितना स्टेप लगे श्याम को 25 स्टेप चलने में, उतना ही एस्केलेटर का मूवमेंट लोगे आप, दैट इज इट, बस, ठीक है। तो 25 स्टेप्स हो गए और स्पीड क्या है श्याम, श्यामा की? Three x. अब व्योम वाले केस में आ जाओ, व्योम ने खुद से चले कितने स्टेप? 20 स्टेप्स। और एस्केलेटर का कंट्रीब्यूशन कितना है? उसमें एस्केलेटर की स्पीड जो है स्टेप्स पर सेकंड में टाइम से मल्टीप्लाई करो। कौन सा टाइम? जितना समय लगता है व्योम को 20 स्टेप्स चलने में। ये रहे 20 स्टेप और व्योम की स्पीड है टू एक्स। ये टाइम आपके मूवमेंट से निकला और एस्केलेटर से मल्टीप्लाई होगा, इसकी बात कर रहा था मैं, ठीक है। वो आप बोलोगे सर इसमें तो वेरिएबल दो आ गए, इक्वेशन तो एक ही बन रही है। आप टेंशन मत लो, जो चीज चाहिए आपको आराम से मिल जाएगी। यहाँ पे दोनों टोटल स्टेप रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो वी कैन इक्वेट दैट. यही फंडा मैंने बताया था और मैक्सिमम सवालों में यही यूज हो रहा है। चलो अब एक चीज देखते हैं, वीई अपॉन एक्स की वैल्यू निकालते हैं अपन। तो एक तरफ 5 बच गया, यहाँ पे अगर मैं वीई अपॉन एक्स कॉमन ले लूँ तो कितना बचा? This is twenty by two, मतलब ten minus twenty five by three, तो कितना आ जाएगा देख लेते हैं, 5, ये हो गया वी ई अपॉन एक्स और ये कितना आ गया फाइव बाई थ्री, ठीक है, मतलब थर्टी माइनस ट्वेंटी, एलसीएम लोगे तीन नीचे आप, तो 3 आ गया, ये thirty minus five, five, five five cancel हो गया, तो यहाँ से वी ई बाई एक्स कितना आ जाएगा 3।
क्या ये चीज काम की है? बिल्कुल। क्या पूछा है? टोटल स्टेप्स, जो या तो ये है या फिर ये है, दोनों में से किसी भी एक में v by x रख दो, आपको अपना आंसर मिल जाएगा। यहां रख दो v by x कितना है? थ्री, तो थ्री से थ्री कैंसिल हुआ, पच्चीस प्लस पच्चीस पचास आंसर आ गया, खत्म कहानी। यहां रख दो आप v by x को थ्री, तो कितना आ गया? Twenty by two ten into three करो थर्टी, थर्टी प्लस ट्वेंटी कितना होता है? Fifty steps, fifty steps, this is your answer, खत्म। B option is your answer. Simple था या नहीं? सेम काम किया आपने, ठीक है। यही चीज में जो मेन घबराहट होती है इस चैप्टर में, इसी पॉइंट पे होती है कि कई बार हम अपने स्टेप को टोटल स्टेप मानते हैं, नहीं ये आपके स्टेप है। एस्केलेटर के स्टेप के लिए उसकी स्पीड को उस टाइम से मल्टीप्लाई करो जितना समय आपको लगता है ये स्टेप चलने में, उससे मल्टीप्लाई कर दो। दोनों केस में टोटल स्टेप वैसे निकाल के आपस में बराबर कर दो, because that is always constant. आपको अननोन मिलेगा और उस अननोन की वैल्यू इन्हीं में से किसी इक्वेशन में रख देना, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। और टाइम वाले सवाल कैसे निकालते हैं ये मैंने बताई दिया, वो तो और सिंपल होते हैं, ठीक है, वो तो और ज्यादा सिंपल होते हैं। स्टेप्स वाले ऐसे, टाइम वाले ऐसे, ठीक है, क्लियर है बात। चलिए बस ध्यान रखना दिया क्या और पूछा क्या है। मतलब हो सकता है आपको, जैसे इसमें क्या दिया था, एस्केलेटर नीचे चल रहा है, आप मूव नहीं कर रहे, उसका टाइम दिया, और जब आप अकेले मूव करो उसका टाइम दिया, और उल्टे वाले में पूछ ले कि भाई वो डाउन आ रहा है, आप अप जा रहे हो, उसका पूछ लिया। तो दो चीज देख के तीसरी पूछता है, कुछ भी और दो देख के कोई भी तीसरी पूछ सकता है, अप्रोच सेम रहेगी, वो आप देख लेना क्या क्या दिया है क्या पूछा है, ठीक है। जैसे अगर यहाँ पे डाउन का ही पूछते तो कैसे होता, आप भी मूव कर रहे हो और एक्सेलेटर भी मूव कर रहा है, तो हम जैसे हमने एट माइनस फाइव किया है तब हम प्लस कर देते हैं अगर सेम डायरेक्शन होता, तो वो एडजस्टमेंट करना था, बहुत सिंपल है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये कहानी थी एस्केलेटर टॉपिक की, मैंने समझाया डिटेल में है तो शायद थोड़ा you know शब्द कुछ ज़्यादा बोल दिए होंगे, पर पर्पस बहुत सिंपल था, आपके दिमाग में बात क्लियरली बैठ जाए। एक इतना सिंपल टॉपिक को हम मुश्किल नहीं मान सकते, because it is actually very simple, इसलिए उसे क्रक्स पॉइंट को डिटेल में ठीक से समझा दिया गया, ठीक है। तो अगर अब एस्केलेटर समझ में आ गया हो तो एक ईमानदारी भरा कमेंट करना कि सर आगे समझ में नहीं आया तो बोल देना नहीं आया, I will try again, पर ईमानदारी भरा कमेंट करना, ऑनेस्ट फीडबैक। और अगर बातें समझ में आ रही तो वीडियो लाइक कर देना, सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन का फंडा आप जानते हैं, प्रेस कर दीजिएगा इसको। ऑनेस्ट फीडबैक्स आपको कमेंट बॉक्स में करना है, ठीक है। तो thank you so much, have a nice day. अगले वीडियो में फिर से मुलाकात होगी आपसे, ध्यान रखिएगा, टेक केयर।